तो अगर आप 2024 में अपने घर पे एक studio setup करना चाहते हो और वो भी बजट में, तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में मैं not only आपको बताऊंगा कि आपको कौन से हेडफोन्स, कौन से स्पीकर्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, उसी के साथ साथ मैं आपको MIDI, microphone, audio interface, DAW और सिस्टम के भी सजेशंस देने वाला हूँ। तो सबसे पहली एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपके स्टूडियो में होनी चाहिए वो है एक मॉनिटरिंग डिवाइस। तो इसके यूजुअली दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप मॉनिटरिंग हेडफोन्स में इन्वेस्ट कर सकते हो या तो आप स्टूडियो स्पीकर्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन गियर सजेशन देने से पहले सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि ये मॉनिटरिंग डिवाइसेस में और जो कंज्यूमर हेडफोन्स और स्पीकर्स आते हैं उनमें क्या फर्क होता है। बेसिकली जो मॉनिटरिंग डिवाइसेस होती हैं वो यूजुअली फ्लैट होती है, यानी आसान भाषा में जिस भी गाने को आप प्ले करते हैं उन डिवाइसेस पे सुनते हैं वो आपको ज्यादातर क्लोज टू ओरिजिनल सुनाई देते हैं। वेरास जो कंज्यूमर डिवाइसेस होती हैं वो ज्यादातर एंजॉयमेंट के लिए बनती हैं। किसी में बेस बूस्टेड होता है तो किसी में ट्रेबल बूस्टेड होता है, जिसको हम लोग टेक्निकल टर्म्स में कलर्ड साउंड भी बोलते हैं। तो मॉनिटरिंग डिवाइस में इन्वेस्ट करने का मेन बेनिफिट ये होता है कि आपको चीजें प्रॉपरली सुनाई देती हैं, प्रिसिशन के साथ सुनाई देती हैं। एट the same time आपकी ग्रेजुअली ईयर ट्रेनिंग भी होती रहती है। अब अगर मैं अपना सजेशन दूं तो मॉनिटरिंग हेडफोन्स में या तो आप AKG के K72 में इन्वेस्ट कर सकते हैं या तो Audio Technica के m20x, अगर बजट थोड़ा सा बढ़ाना है तो आप Sennheiser के HD280 Pro में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। यहीं पे अगर मैं स्टूडियो स्पीकर्स की बात करूं तो Presonus के E5 XT मेरे को काफी पसंद है। ऑल्दो मेरे पास इनका पिछला मॉडल था जो कि सिर्फ E5 था, बट ट्रस्ट मी आज भी मेरे को उनका साउंड काफी पसंद है और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी बजट में वही रिकमेंड करता हूँ। अगेन अगर आप थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हो तो Yamaha के HS5 आते हैं या फिर Adam Audio के T5V में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। उसके बाद I am pretty sure आप लोगों ने अलग अलग स्टूडियोज में एक पियानो तो देखा ही होगा। वो मोस्ट ऑफ the cases में एक पियानो नहीं होता बल्कि MIDI होता है। वैसे तो उसका फुल फॉर्म होता है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस, लेकिन हम लोग ज्यादा टेक्निकल बातें नहीं करेंगे इस वीडियो में क्योंकि मेरे को आपको गियर रिकमेंडेशंस देने हैं। पियानो और MIDI में मेन डिफरेंस ये होता है कि पियानो में अपनी खुद की साउंड्स होती है, वेरास MIDI में ऑल्दो अपनी खुद की साउंड्स नहीं होती हैं लेकिन उसको एक सॉफ्टवेयर से कनेक्ट किया जाता है और आप VSTs की मदद से infinite number of sounds play कर सकते हो उससे। तो इनकेस अगर आप लोग बजट में एक अच्छे MIDI कीबोर्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो नेक्टर की GX series मेरे को बहुत पसंद है। इनफैक्ट मैंने खुद अपने इनिशियल दिनों में नेक्टर का GX 61 लिया था। ये कुछ इस तरह का दिखता है, इतना बड़ा है कि ये फ्रेम में भी नहीं आ रहा।
That's what she said. <laughs>
और अगर आप थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हो तो आप नोवेशन का लॉन्च की कंसिडर कर सकते हो या फिर आर्टूरिया का कीलैब एसेंशियल्स भी चेकआउट कर सकते हो। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज है जिसका मैं चाहता हूं आप लोग ध्यान दें, 25 की वाले MIDI कीबोर्ड्स में अवॉइड करें अभी इन्वेस्ट करना, because उनका यूटिलिटी बहुत ज्यादा नहीं होता। सिर्फ एक ही छोटा सा फायदा है कि वो पोर्टेबल है, क्योंकि अनलेस आप महीने में 15 दिन ट्रैवल कर रहे हैं तब तक 25 की वाले MIDI कीबोर्ड में इन्वेस्ट करने का फायदा नहीं है। अब अगर हम लोग माइक और Audio Interface की बात करें तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा यूएसबी माइक्स के अगेंस्ट हूँ और उसका सिंपल सा रीजन ये है कि एक जो Audio Interface होता है वो सिर्फ एक ब्रिज की तरह एक्ट नहीं करता आपके माइक को आपके सॉफ्टवेयर से कनेक्ट करने में, बल्कि वो कहीं ना कहीं आपके जो माइक का टेक्सचर है उसको भी इंप्रूव करता है और आपकी जो मॉनिटरिंग है, चाहे आप हेडफोन्स यूज कर रहे हो चाहे आप स्टूडियो मॉनिटर्स यूज कर रहे हो, एक अच्छा साउंड कार्ड कहीं ना कहीं उसको भी एनहांस करता है। तो इनकेस अगर आप लोग एक Audio Interface के डिटेल्ड फंक्शंस जानना चाहते हो तो आप ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो जिसको मैंने हाल ही में बनाया था। इसके अंदर मैंने एक दस हजार वाले Audio Interface को कंपेयर किया था डेढ़ लाख वाले से। तो अगर मुझे आपको एक माइक सजेस्ट करना हो अपने होम सेटअप के लिए तो आप या तो MXL के 770 या फिर Audio Technica के AT2020 में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर आप थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हैं तो रोड काफी सही प्रोफेशनल माइक्रोफोन्स बनाता है, जैसे कि Rode NT1A और Rode NT2A। उसी के साथ साथ SE इलेक्ट्रॉनिक्स का 2200 Microphone भी मेरे को काफी ज्यादा पसंद है। उसके बाद अगर हम Audio Interface की बात करें तो वैसे तो दो चार हजार से ये रेंज शुरू हो जाती है, लेकिन अगर मैं आपको एक ऐसा बजट साउंड कार्ड रिकमेंड करूं जो लॉन्ग टर्म में आपका साथ दे तो at least go with Focusrite Solo. और इनकेस अगर आप लोग बजट थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं तो ऑडियंट का ID4 बहुत सही है। इनफैक्ट मेरे स्टूडियो में Focusrite और ऑडियंट दोनों है और मेरा ऑडियंट तो ऑलमोस्ट पांच साल पुराना है, जिसको फिलहाल मेरे एक टीममेट यूज कर रहे हैं। चौथी इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपके स्टूडियो में होनी चाहिए या फिर इनफैक्ट कंपलसरी है, वो है एक सॉफ्टवेयर। सो I know आप में से बहुत सारे लोग इस सेक्शन को स्किप कर देंगे फॉर ऑब्वियस रीजंस, लेकिन मुझे लगता है कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस टॉपिक के बारे में बात करना। इनकेस अगर आप लोग विंडोज सिस्टम यूज करते हैं तो आप क्यूबेस या एबल्टन से शुरू कर सकते हैं, और अगर आपके पास मैक ओएस है तो आप लॉजिक प्रो से स्टार्ट कर सकते हैं। ऑल्दो जो मैंने विंडोज में दो नाम लिए थे वो भी मैक में अवेलेबल है। इसके अलावा वैसे तो बहुत सारे अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर हैं मार्केट में, जैसे कि एफएल स्टूडियो हो गया, प्रो टूल्स हो गया, स्टूडियो वन हो गया। और मैं बस यही कहना चाहूंगा कि मैं किसी भी सॉफ्टवेयर को हेट नहीं करता, और ये जो मैंने सॉफ्टवेयर रिकमेंडेशंस दिए हैं ये पर्सनली मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पे हैं। तो मैं बस यही बोलूंगा, जैसे हैरी पॉटर को अपनी पहली वॉन्ड मिली थी, वैसे ही अपने सॉफ्टवेयर को खुद से डिस्कवर करो और देखो आप किसके साथ कंफर्टेबल हो। बस एक छोटी सी मिस्टेक जो मैंने बहुत सारे लोगों को करते हुए देखा है, कभी ये मत सोचना कि यूट्यूब पे जिस सॉफ्टवेयर के सबसे ज्यादा ट्यूटोरियल है हम उसी सॉफ्टवेयर से शुरू करते हैं, बिकॉज आप इसको इस तरह से भी देख सकते हो कि जितने ज्यादा वीडियोस उतनी ज्यादा आपको कंफ्यूजन होने वाली है। बेसिकली बहुत सारे बिगनर प्रोड्यूसर्स भी आपको दिखेंगे, बहुत सारे एक्सपीरियंस लोग भी दिखेंगे, तो जिनके भी आप वीडियोस देखते हो उनका काम सुनो, उनको अच्छे से जान जाओ बिफोर आप उनसे इन्फॉर्मेशन लेना शुरू करो। एट लास्ट इन सारी चीजों को कनेक्ट करने के लिए और अपने गाने को रिकॉर्ड करने के लिए आपको एक सिस्टम की जरूरत है। तो वैसे तो इस पे ऑलरेडी एक वीडियो है चैनल पे जिसमें मैंने डिटेल में एक कंपैरिजन किया है विंडोज वर्सेस मैक का, बट अगर मेरे को उसको ब्रीफ में समराइज करना हो तो अगर आप विंडोज सिस्टम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एटलीस्ट आपके पास आई सेवन या आई नाइन प्रोसेसर होना चाहिए, और इनकेस आप AMD की तरफ इंक्लाइंड है तो राइजन सेवन या नाइन होना चाहिए। उसी के साथ साथ सोलह जीबी रैम और पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी मेरे ख्याल से मोर देन सफिशिएंट है। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप इंटरनल स्टोरेज को थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं और वन टीबी कर सकते हैं। और अब अगर मैं मैक ओएस की बात करूं तो आप चाहे M one लो, M to लो, M three लो, बस मेक श्योर कि आप प्रो सीरीज ले रहे हो, बिकॉज वो एक्चुअल में प्रोफेशनल यूज के लिए बनी है और उनकी परफॉर्मेंस काफी सही है। वहां पे भी I would suggest सोलह जीबी रैम और पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी मोर देन सफिशिएंट है। अब एक सवाल जो मेरे से बहुत ज्यादा पूछा जाता है वो ये है कि पचास साठ हजार में भी कोई लैपटॉप आता है Music Production के लिए, तो मेरा यही जवाब रहता है कि लैपटॉप्स तो बहुत सारे आते हैं लेकिन उनकी लाइफ कम होती है, एंड स्पेशली अगर आप हैवी VSTs use करना चाहते हो जैसे कि ओमनिस्फेयर हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, तो कहीं ना कहीं आपका जो लैपटॉप है वो आठ दस महीने बाद ही जवाब दे देगा और ज्यादा से ज्यादा एक आध साल के बाद ही आपको उसको चेंज करना पड़ेगा। बाकी इनकेस अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी सवाल है तो उसको नीचे कमेंट कर देना, मैं जरूर ट्राई करूंगा उसको आंसर करने का।
भाई एक दिक्कत है।
क्या?
मुझे ना लॉजिक बहुत पसंद है।
तो इसमें दिक्कत की क्या बात है?
दिक्कत यह है कि मेरे पास एक विंडोज लैपटॉप है, तो क्या ये उसमें चलेगा?
और मैं किसी भी सॉफ्टवेयर को हेट नहीं करता
एफएल के अलावा।
वो ये है कि क्या पचास साठ हजार में भी कोई अच्छा लैपटॉप आता है Music Production के लिए? तो सच बताऊं तो नॉट रियली.
ये मत बोलो।
25 MIDI keyboards, 25 की वाले MIDI कीबोर्ड्स को अभी 25, 25 की वाले MIDI कीबोर्ड्स में अवॉइड, 25 की वाले MIDI कीबोर्ड्स में इन्वो हम्म।